हेलो फ्रेंड्स आम डॉक्टर सुहेल दलाल फ्रम संजीनी आयरवेदा होस्पिटल सूरत गुजराथ और आप सब लोगों का में स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल डॉक्टर दलाल सायरवेदा में आज हम यहाँ पे कपिंग थेरापी के बारे में बात करेंगे यहाँट कलो हो जाता है आप लोगों ने सुना होगा कपिंग ट्रिक्मेंट को आयरवेदा में पंच कर्मुची के अंतर्गर के नम से जाना जाता है और कपिंग ट्रिक्मेंट जो है वो according to चरक सहीता रक्त आवरुत वायू की चिकित्सा है जहां पे blood clot होने की वज़े से वायू आवरुत हो जाता है और severe pain रहता है वहां पे कपिंग ट्रिक्मेंट यानि अलागू चिकित्सा के माधिन से वहां से जो टॉक्सिक और जमा हुआ ब्लड है उसको निकाल दिया जाता है रक्त का परिव्रमन सही हो जाता है और वायू दूर होने की मुझे से पेशन को तुरंत रहत मिल जाती है तो हम अलागू चिकित्सा यानि की कपिंग ट्रिक्मेंट जिसको हिजामा चिकित्सा भी कहा जाता है तो आज हम आपको एक पे पेशन को लाइव आज डिमोंसेशन के द्वारा देखेंगे कपिंग ट्रिक्मेंट थीक करेंगे तो यहां पर हमने कपिंग की शुरुआत की है और इस प्रकार से हमने कप्स लगा हुए है यह कमर का बाद है लोवर लंबर पोर्शन जिसमें हमने लंबर की जो वर्टिबल कॉलम है L1 से लेके L5 तक कप्स लगाए हुए है तो आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से हमने कप्स लगाए और उसके बाद माइनर कटिंग के तुरू अंदर से पूरा ब्लड बाहर आ रहा है यह पूरा जो ब्लड है यह जमा हुआ खुन था जिसकी वज़े से सीवियर प स्थ्रेटिस की शिकायत होती है या तो यूरी कैसी बढ़ा हुआ होता है और उसकी वज़े से जो मसल्स पेंड रहते हैं उनके सिस में अलाबूची किसा यानि कपिंग थेरापी बहुत ही असर कारक और कारगरसित होती है देखिए इस तरह से यह कप्स लगे हुए है और य जिसाँ कारागरसित हमत्ति ओर-ाम कारगरसित है और है तरह से जिएते हैं जो जो मसल्स प्रहते हैं तरह से जानित선व किढ़ी यह रचा एła झालाबूगं के रहते हैं उनके झालाबूची है यह, तरह यह, आप महा हalım कर। ए कश जाए हो आ नानिया है खित्यारश झाल झाल